गुद मॉरिंग डियर स्टुडेंट्स तोडें वी विल सॉल्व आवर पेज नमबर 75 इन मैप्स बुक और 75 पेज पे जो हमारा टॉपिक है वो क्या है? मल्टिप्लाई इससे पहले भी हमने मल्टिप्लाई की हुई है बट वो कैसी थी? अब हमारे सामने कैसी मल्टिप्लाई है? वेड कैरी तो आज हम सीखने वाले हैं कि इसको कैसे सॉल्व करना होता है जो मल्टिप्लाई होती है बेटा उसका क्या मीनिंग होता है? टेबल्स जो नमबर हमें दिये होते हैं मल्टिप्लाई के साथ उसको हमें उपर वाली numbers से multiply करना होता है wait tables इसका मतलब है कि जो 3 हमें दिया गया है इसको पहले 6 से multiply करो 3 का table 6 तक लो उसके बाद 3 का table 3 तक लो ये जो number इसको इनके साथ multiply करना है अब जो 1s column में 6 है सबसे पहले उसको 3 से multiply करते हैं 3 का टेबल कहां तक बोलना है हमें 6 तक 3 6 जा 18 अब हमारे पास नमबर क्या है 18 अब जो नमबर 18 है इसको हम वन्स कोलम में तो नहीं रख सकते क्योंकि उसके आगे 10 का भी कोलम दिया हुआ है 8 हमारे पास 1 है और 1 क्या है 10 तो 8 को हम 1 कोलम में रखेंगे और 1 को 10 कोलम में कैरी वहाँ पे भीज देंगे ठीक है उसके बाद जैसे ही हमने 3 का 6 तक टेबल लिया तो हमारा ये सॉल्व हो गया अब 10 कोलम में क्या है 3 अब 3 को हमें किस से मल्टिप्लाई करना है 3 से अब 3 का टेबल 3 तक लेंगे 3 3 तक लेंगे 9 अब हमारे पास क्या नंबर आ गया 9 अब 9 को तो हम लिख नहीं सकते क्योंकि 9 के उपर 1 भी है तो जो भी आपके पास यहाँ पे कैरी होता है उसको हमें केस के साथ जो आंस्वर आए उसके साथ प्लस करना होता है 9 और 1 10 we will write here 10 is kamat lahat 36 3s 108 okay you got it better